अनंद और आनंद। अन्य गुरु साहिबान की वाणी की तरह गुरु अमरदास जी की सर्वश्रेष्ठ रचना अनंद का मूल विषय भी सच्चे और पूर्ण आनंद के स्वरूप पर प्रकाश डालना तथा इसकी प्राप्ति के साधन का उल्लेख करना है। गुरु साहिब फरमाते हैं, आनंद आनंद सबको कहे, आनंद गुरु ते जानिया। पौड़ी सातवीं। आप सचेत करते हैं कि अपनी ओर से तो संसार के सभी लोग आनंद के बारे में अनेक प्रकार के विचार प्रकट करते हैं तथा अपनी सूझबूझ के अनुसार अनेक विधियों से आनंद की प्राप्ति के लिए कई प्रकार के प्रयत्न भी करते हैं, परंतु सच्चे आनंद तथा उसकी प्राप्ति के सच्चे साधन का ज्ञान केवल प्रभु से मिलकर पूर्ण आनंद प्राप्त कर चुके संत सतगुरु से ही मिल सकता है। गुरु साहिब का संकेत शारीरिक, इंद्रिक या मानसिक आनंद की ओर नहीं है। आपका इशारा आत्मा को परमात्मा के मिलाप से प्राप्त होने वाले आनंद की ओर है। गुरु साहिब हर मायामय सुख को अधूरा तथा नाशवान मानते हैं। आप केवल पूर्ण तथा अविनाशी परमात्मा को ही पूर्ण और अविनाशी आनंद का सच्चा तथा स्थायी स्रोत स्वीकार करते हैं। गुरु साहिब सावधान करते हैं कि मनुष्य के अस्तित्व का आधार शरीर, इंद्रियां तथा मन नहीं है। ये आत्मा के कार्यशील होने के यंत्र मात्र हैं। ये सब नश्वर हैं। रंग तमाशे, कलाएं आदि मन का विलास हैं। ये आत्मा का आधार नहीं है। आत्मा का आधार प्रभु का प्रेम, उसका नाम है। आत्मा परमात्मा का अंश है। इसमें परमात्मा के सब गुण विद्यमान हैं, परंतु प्रकट रूप में नहीं है। आत्मा अपने मूल स्वभाव में परमात्मा के समान ही अविनाशी, ज्ञान रूप तथा आनंद रूप है। अपने मूल स्वरूप का ज्ञान न होने तथा अपने स्रोत से बिछड़े होने के कारण यह अनंत काल से दुखों की चक्की में पिस रही है। गुरु साहिब जीवात्मा को अपने स्रोत की पहचान करने का उपदेश देते हैं। ए शरीरा मेरिया, हर तुम मह जोत रखी, ता तू जग मह आया। पौड़ी तैतीसवीं। जीवात्मा के अंदर परमात्मा का प्रकाश समाया हुआ है। जिन हर तेरा रचन रचया, सो हर मन न वसाया। पौड़ी पैंतीसवीं।
आप जीव आत्मा को समझाते हैं कि तेरे सब दुखों का कारण अपने सृजनहार की ओर से अचेत होना है। तेरे जीवन का मूल उद्देश्य अपने आप को अपने स्रोत से जोड़ना है। जिस दा जियो तिस मिल रहै, हर वसै मन आए। पौड़ी तीसवीं। आत्मा परमात्मा रूपी अंशी का अंश है। अंश का वास्तविक धर्म अपने आप को अंशी में लीन कर देना है। इसी में अंश की पूर्णता है और यही सच्चे तथा पूर्ण आनंद की प्राप्ति का वास्तविक साधन है। गुरु साहेब जीव को प्रेरणा देते हैं कि जब तेरा अपने अंशी भाव परमात्मा से मिलाप हो जाएगा तो तेरे सब दुखों का नाश हो जाएगा, तेरे सब कार्य पूर्ण हो जाएंगे और तुझे परम आनंद की प्राप्ति हो जाएगी। इसलिए तुझे कभी पल भर के लिए भी प्रभु को नहीं भुलाना चाहिए। पौड़ी दूसरी। जीव की सबसे बड़ी समस्या यह है कि वह अपनी शक्ति तथा अपने ज्ञान द्वारा परमात्मा से मिलाप नहीं कर सकता। यही कारण है कि गुरु साहिबान की वाणी में एको गुर प्रसाद द्वारा प्रभु की प्राप्ति को सतगुरु की दया मेहर पर आधारित किया गया है। गुरु अमरदास जी ने आनंद में बार बार यही भाव दृढ़ करवाने का यत्न किया है। आप कहते हैं, गुर प्रसादी बुझिया जा वेखां हर एक है, हर बिन अवर न कोई। कह नानक एह नेत्र अंध से, सतगुर मिलिया दिब दृष्ट होई। गुरु साहिब ने बुझिया शब्द का प्रयोग किया है। पहेली सुलझा ली जाए तो अज्ञानता से ज्ञान में पहुंच जाते हैं। प्रभु भी अंदर है, आत्मा भी अंदर है, प्रभु के साथ मिलाप का साधन भी अंदर है। वर्तमान अवस्था में यह सब एक उलझन भरी पहेली है, परंतु जब सतगुरु की कृपा से यह पहेली सुलझा ली जाती है तो फिर हरि का अस्तित्व भी सत्य प्रतीत होने लगता है। पूर्ण अद्वैत का ज्ञान भी हो जाता है तथा प्रभु के सर्वव्यापक होने का विश्वास भी पक्का हो जाता है। ਬਾਹਰੋਂ ਤਾਂ ਨਿਰਮਲ ਜੀਉ ਨਿਰਮਲ, ਸਤਿਗੁਰ ਤੇ ਕਰਨੀ ਕਮਾਣੀ। पौड़ी बीसवीं।
वर्तमान अवस्था में हम बाहरी स्वच्छता की ओर अधिक ध्यान देते हैं, परंतु मन विषय विकारों, इंद्रियों के भोगों, इच्छाओं और तृष्णाओं की गंदगी से भरा हुआ है। इस तरह जन्म व्यर्थ व्यतीत हो जाता है। जब जीव अपना जीवन सतगुरु के उपदेशानुसार ढालता है तो वह अंदर बाहर से पूर्ण रूप से निर्मल हो जाता है। माया की मैल उसके पास नहीं फटकती। वह जगत की इच्छा से मुक्त होकर जगदीश के प्रेम में परिपक्व हो जाता है। उस अवस्था में जीव को प्रभु सदा अंग संग दिखाई देता है। ऐसे जीव का संसार में आना और मनुष्य जन्म धारण करना सफल हो जाता है। अपनी शरण में आए हुए शिष्य के अंदर सतगुरु पूरी तरह परिवर्तन किस तरह से लाते हैं, गुरु साहिब आनंद में बार बार इस बात पर बल देते हैं कि सतगुरु शिष्य की लिव नाम के साथ जोड़कर उसका कायाकल्प करते हैं। सतगुरु शिष्य को अनेक प्रकार की बहिर्मुखी भक्ति तरह तरह के कर्मकांडों, हठ कर्मों, ज्ञान मार्ग, त्याग आदि से छुड़ाकर नाम के अंतर्मुख अभ्यास में लगाते हैं। नाम के साथ लिव जोड़ने के लिए शरीर तथा संसार में फैले हुए ध्यान को अंतर्मुख करना आवश्यक है। गुरु साहिब विस्तार पूर्वक समझाते हैं कि नाम या शब्द शरीर रूपी गुफा के अंदर है। इस गुफा के नौ द्वार प्रत्यक्ष रूप में दिखाई देते हैं। वे द्वार बाहर की ओर खुलते हैं, पर दसवां द्वार जो अंदर की ओर खुलता है, गुप्त है। गुरुद्वारे लाए पावनी, इकना दसवां द्वार दिखाया। वह दसवां द्वार विरले गुरु प्रेमियों को दिखाई देता है। तह अनेक रूप नाव नवनिध तिस दा अंत न जाई पाया। पौड़ी अठतीसवीं। दसवें द्वार में ध्यान एकाग्र और स्थिर करने से मिलने वाला नाम अनंत है। नाम का आदि, मध्य और अंत नहीं है। वह अनुपम है। लोक परलोक की ऐसी कोई संपदा नहीं जो उस नाम के दायरे से बाहर हो। गुरु साहिब उपदेश करते हैं, शब्दो ता गावो हरि केरा, मन जिनी वसाया।
पौड़ी पहली। मेरे प्रियजनों, केवल शब्द से लिव जोड़ने पर ही मन में प्रभु का निवास होगा। आप फरमाते हैं, सदा सिफत सलाह तेरी, नाम मन वसावे। नाम जिनका मन वस्या, वाजे शब्द कनेरे। पौड़ी तीसरी, नाम के साथ लिव जोड़ना ही परमात्मा का गुणगान करना है और नाम के साथ लिव जोड़ने पर ही अंतर में अनहद शब्द प्रकट होता है। आप फरमाते हैं कि जब अंतर में पांच शब्द बजते सुनाई देने लग जाते हैं तो विषय विकारों का नाश हो जाता है, जन्म मरण के चक्कर से छुटकारा मिल जाता है तथा सच्चे सुख की प्राप्ति हो जाती है। गुरु साहिब कहते हैं, साच नाम आधार मेरा, जिन भुखा सब गवाइयां। पौड़ी चौथी, नाम सब तृष्णाओं को शांत करता है, नाम ही मन में सच्चा संतोष पैदा करता है और यही मन की शांति का स्रोत सिद्ध होता है। फिर मुकत पाए लाग चरणी, सतगुरु शब्द सुनाए। पौड़ी बाईसवीं, सतगुरु अपनी शरण में आए जीव की लिव शब्द से जोड़ देता है और शब्द उसे परमात्मा में लीन कर देता है। इस तरह जीव आवागमन से मुक्त होकर प्रभु के धाम अर्थात निज धाम पहुंच जाता है। तोड़े बंधन होवै मुकत, शब्द मन वसाए। पौड़ी छब्बीसवीं, जब शब्द मन में बस जाता है तो आवागमन के बंधन से मुक्ति मिल जाती है। गुरु साहिब अपनी विचारधारा को पूर्णता प्रदान करते हुए कहते हैं, अनंद सुनो वड भागियो, सगल मनोरथ पूरे। पौड़ी चालीसवीं, मेरे प्रियजनों, ध्यान को अपने अंदर स्थिर करके अनहद शब्द के साथ लिव जोड़ो ताकि तुम्हारे सभी कार्य संपूर्ण हो जाएं और पार ब्रह्म परमेश्वर के साथ मिलाप हो जाए। बिनवंत नानक गुर चरण लागे, वाजे अनहद तूरे। सतगुरु की शरण प्राप्त होने का भाव सतगुरु के उपदेशानुसार नाम का अभ्यास करने से अंदर अनहद शब्द के आनंद पूर्ण साज बजते सुनाई देने लगेंगे। तब तुम हर तरह के दुखों से सदा के लिए मुक्त होकर सच्चे और पूर्ण आनंद के अधिकारी बन जाओगे।